हमने यहाँ पे कोष्टक वाला कुछ इस प्रकार का तीन ठो सवाल लिखा है और दोस्तों इन तीनों सवालों को मैं एकदम आसानी तरह से आपको हल करने सिखा दूंगा, इसलिए इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, क्योंकि आज के बाद आप इस प्रकार के कोष्टक वाले सवालों को हल करना एकदम आसानी तरह से सीख जाएंगे। so friends चलिए देखते हैं। दोस्तों यहाँ पे चार प्रकार के कोष्टक होते हैं। हालांकि इन तीनों सवालों में केवल तीन प्रकार के कोष्टक का ही प्रयोग हुआ है, लेकिन कोष्टक होते हैं चार प्रकार का। दोस्तों पहला कोष्टक होता है रेखा कोष्टक। रेखा कोष्टक कुछ इस प्रकार से ऊपर लगता है। जैसे कि मान लीजिए अगर कोई सवाल है और उस सवाल के ऊपर अगर कुछ इस प्रकार कोष्टक लगा है, मान लीजिए मैं यहाँ पे लिखा फाइव माइनस थ्री और अगर इसके ऊपर कुछ इस प्रकार का लिख दिया तो इसका मतलब होता है रेखा कोष्टक। अब दोस्तों पहला कोष्टक होता है रेखा कोष्टक, दूसरा कोष्टक होता है छोटा कोष्टक जो कि कुछ इस प्रकार का होता है। अब दोस्तों तीसरा कोष्टक होता है मझला कोष्टक जो कि कुछ इस प्रकार से लगता है, और चौथा कोष्टक होती है बड़ा कोष्टक जो कि कुछ इस प्रकार का चरखूट होता है। अब दोस्तों अगर किसी भी सवाल में इन सभी कोष्टकों का प्रयोग हुआ है तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि उसमें रेखा कोष्टक कहाँ पे है। जहाँ पे रेखा कोष्टक रहेगा सबसे पहले उसको हल करेंगे, इसके बाद हल करते हैं छोटा कोष्टक को, इसके बाद मझला कोष्टक को, इसके बाद बड़े कोष्टक को। जिस प्रकार से हमने यहाँ पे सवाल लिया है, पहला पंद्रह माइनस बड़ा कोष्टक नौ भागे तीन, छोटा कोष्टक बंद, मझलका बंद और इस प्रकार से बड़ा बंद। दोस्तों सबसे पहले मैंने बोला है कि आपको देखना है कि इस सवाल में रेखा कोष्टक है कि नहीं है, तो यहाँ पे रेखा कोष्टक नहीं है, तो अब देखेंगे छोटा कोष्टक। दोस्तों यहाँ पे छोटा कोष्टक है, लेकिन दोस्तों जिस कोष्टक को आप हल कर रहे होते हैं उसमें आपको सबसे पहले हल करना होता है भाग को, इसके बाद गुणा को, इसके बाद जोड़, इसके बाद घटाना करना होता है। इस प्रकार से करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे कुछ नहीं करेंगे, सेम टू सेम लिख देंगे और हम लोग को चलना है छोटा कोष्टक के पास, यानी कि इधर आपको कुछ भी नहीं करनी है, जिस प्रकार का है उसी प्रकार का सेम टू सेम लिख देंगे। अब दोस्तों हमने बोला है कि अगर आप छोटा कोष्टक हल करेंगे तो वहाँ पे सबसे पहले आपको हल करना होगा, सबसे पहले भाग, फिर गुणा, फिर जोड़, फिर घटाओ। यानी कि इसमें भाग है तो सबसे पहले भाग ही करेंगे। तो अगर आप नौ भाग देंगे तीन से तो तीन तरीका नौ होता है, तीन बार जाएगा तो यहाँ पे तीन आएगा, छोटा कोष्टक बंद, मझलका बंद और इस प्रकार से बड़ा वाला बंद। अब दोस्तों जैसे ही आप छोटे कोष्टक को पूरा हल कर देंगे आपका छोटा कोष्टक खत्म हो जाती है।
तो इस प्रकार से अभी छोटा कोष्टक ख़त्म नहीं हुई है, लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पे बारह माइनस तीन है, बारह में तीन घटाएंगे तो नौ बचेगा, तो पूरा हल हो गया। तो इस प्रकार छोटा कोष्टक ख़त्म हो जाएगा। तो ये आपका हो गया मझला कोष्टक, बड़ा कोष्टक, यानी कि जैसे ही पूरा हल हो जाएगा छोटा कोष्टक तो छोटा कोष्टक ख़त्म हो जाएगा। अब दोस्तों अब बारी है मझले कोष्टक का, तो यहाँ पर सेम टू सेम लिखेंगे और तीस भागे पाँच प्लस यहाँ पे सबसे पहले करेंगे गुणा, क्योंकि हमने बोला था कि जिस कोष्टक को हल करेंगे उस कोष्टक में सबसे पहले भाग करना होता है, फिर गुणा करना होता है, फिर जोड़, फिर घटाओ। तो यहाँ भाग तो है नहीं, गुणा है तो गुणा करेंगे। बारह तीन छत्तीस माइनस नौ मझला कोष्टक बड़ा कोष्टक। अब दोस्तों पंद्रह माइनस यहाँ पे सेम टू सेम छोड़ देता हूँ दोस्तों, यहाँ चिन्ह है भाग का, प्लस छत्तीस में घटाएंगे नौ तो बचती है सत्ताईस, तो यहाँ पे सत्ताईस सेम टू सेम छोड़ेंगे। अब दोस्तों हमने हल करके इसका आंसर ले आया सत्ताईस, तो इस प्रकार से अब यहाँ पे मझला कोष्टक ख़त्म हो चुकी है। अब बारी है बड़े कोष्टक की। अब दोस्तों यहाँ पे बड़े कोष्टक के अंदर सबसे पहले करेंगे भाग को। अगर आप तीस में भाग देंगे पाँच से तो आपका आएगा छः, क्योंकि पाँच छक्का तीस होती है, तो हो गया छः प्लस सत्ताईस। अब दोस्तों यहाँ पे पंद्रह माइनस सत्ताईस और छः होता है तैंतीस, इस माइनस भी कोई मतलब नहीं है, ये वाला कोष्टक के बाहर है, लेकिन अंदर दोनों प्लस हैं तो जोड़ेंगे, सत्ताईस और छः हो जाएगा तैंतीस। अब दोस्तों यहाँ पे पंद्रह माइनस तैंतीस हो गया। अगर आप सोचेंगे तो पंद्रह में तैंतीस थोड़ी ना घटता है, तो इस प्रकार से आप तैंतीस में ही घटाइए पंद्रह तो आपका आएगा अठारह। लेकिन दोस्तों यहाँ पे माइनस वाला संख्या बड़ा है, प्लस वाला छोटा है, तो यहाँ चिन्ह लगाइएगा केवल माइनस का, ये आपका हो जाएगा आंसर। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि अब आप इस प्रकार कोष्टक वाले सवालों को हल करना सीख गए होंगे। दूसरे सवाल को लिख लिया हूँ, चलिए हल करते हैं। सबसे पहले मैंने बोला है कि आपको देखना है छोटा कोष्टक, तो छोटा कोष्टक इसमें यहाँ पे है, तो चलिए मैं हल करता हूँ। फोर प्लस पंद्रह गुणा चार माइनस मझला कोष्टक बारह माइनस थ्री। दोस्तों यहाँ पे भाग करेंगे तो जाएगा फाइव वन जा फाइव, यानी कि पाँच एकम पाँच, एक आएगा, गुणा में चार हो जाएगा और बाहर प्लस है मझला कोष्टक बड़ा कोष्टक। दोस्तों अभी भी कुछ नहीं करनी है, पंद्रह गुणा में चार माइनस में मझला कोष्टक बारह माइनस तीन। अब दोस्तों यहाँ कितनी हो जाएगी, चार एकम चार। दोस्तों इस कोष्टक को हमने हल कर लिया तो चार एकम चार हो गया। लेकिन दोस्तों तीन और इस कोष्टक के बीच में कोई चिन्ह नहीं था। अगर किसी कोष्टक के बीच में और किसी अंक के बीच में कोई चिन्ह नहीं होता है तो वहाँ पे गुणा का चिन्ह छुपा होता है। तो इस प्रकार से इस तीन और इस कोष्टक के बीच में गुणा का चिन्ह लग जाएगा। अब दोस्तों प्लस में चार, मझला कोष्टक बड़ा कोष्टक। अब दोस्तों बारी है मझले कोष्टक की, यानी कि फोर प्लस बड़ा कोष्टक फिफ्टीन इंटू फोर माइनस, यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले करना है गुणा को, तो चार तिया बारह माइनस में प्लस में फोर, मझला कोष्टक बड़ा कोष्टक। दोस्तों हमने बोला था कि अगर उसमें आपको जोड़ घटाओ गुणा भाग करना होता है तो सबसे पहले करते हैं भाग, फिर गुणा, फिर जोड़, फिर घटाओ। तो यहाँ पे हमने गुणा तो कर ली, लेकिन अब करना है जोड़। तो बारह और चार जोड़ेंगे कितना हो जाएगा सोलह माइनस में बारह, इस प्रकार से। तो हमने मझला कोष्टक लगा लिया, बड़ा कोष्टक। अब दोस्तों फोर प्लस पंद्रह गुणा में चार माइनस सोलह में घटाएंगे बारह तो बचेगा चार। तो इस प्रकार से चार को लिख लेंगे। अब दोस्तों बड़ा कोष्टक, यहाँ पे अब हल करना है बड़ा कोष्टक। तो सबसे पहले करेंगे गुणा को, तो पंद्रह चौको साठ माइनस चार, चार प्लस साठ में चार घटेगी बचेगी छप्पन, और छप्पन में चार जोड़ेंगे तो साठ हो जाएगा। तो ये आपका हो जाएगा आंसर। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप इन दोनों सवालों को बहुत ही आसान तरह से हल करना सीख गए हैं।